तो भाई लोगो क्या हल चाल है मैंने आपको 1000 रुपे से लेके 5000 तक के बीच में अल्ट्रा स्मार्ट वोची सेजेस्ट करी है लेकिन इन अल्ट्रा स्मार्ट वोची के ना वोरेंटी नहीं होती चले तो चान तक और ना चले तो शांग तक लेकिन अगर मैं आपको कहूं कि मेरे पास ये हैमर की तरफ से एक अल्ट्रा स्मार्ट वोच है जिसमें कि आपको 12 मंथ की वोरेंटी मिलने वाली है साथी साथ इसकी प्राइसिंग है मातर 13 रुपे आज की वीडियो में बात करने वाले इसी स्मार्ट वोच के बारे में तो बस आप एंट तक बने रहना चलिए आजकी दमा के दार वीडियो को स्टार्ट करते है तो भाई यह रहा हमारे पाच smart watch का box front side पर आपको display size mention किया गया है बात करते कर हम left hand side के बारे में तो यहाँ आपर कावी सारे features को highlight किया गया है same goes with the right section यहाँ पर भी आपको features देखने के लिए मिलते हैं back side पर आपको QR code मिल जाता है फटापट से करते हैं जरसे open तो finally हम यहाँ पर smart watch को open कर चुके है सबसे पहले हम यह section मिलता है हम अटा देते हैं इसके बाद provide करवाए गया है main dialer तो फटापट से unwrap कर लेते हैं जरह main dialer को and unwrap करने के बाद करते हैं जरसे switch on यहाँ पर आपको मिल जाता है hammer का logo फिलाली से side में रख देती है further box के अंदर में मिल जाती है एक charging cable वो भी wireless pad के साथ में साथ ही साथ आपको यहाँ पर दो color के steps मिलते हैं सबसे पहले आपको black color के provide करवाए गई यह and second मिलता है हमें orange color की बाकी box में provide करवाए गया एक 500 रुपीज का coupon code साथ में मिल जाते है warranty card एंड एक user manual जिस आप scan कर सकते हैं अब बात करेंगर इसके physical overview के बारे में तो right hand side पर आपको मिल जाते है एक working ground साथ ही साथ आपको एक microphone एक power on no button भी provide करवाया गया है left hand side के गर हम बात करते हैं तो speaker bands आपको मिल जाते है साथ साथ एक action button भी मिलता है back side पर आपको 4 screws provide करवाये गई है साथ साथ आपको मिल जाता है strap locking एक wireless charging के लिए door अब अगर हम बात कर लेते हैं स्वाली smart watch के display के बारे में तो 2.01 inch के आपको HD display देखने के लिए मिलती है इसकी quality काफी प्यारी यूज़ करी गई है बाकि outdoor की बात करते हैं तो outdoor में कुछ ऐसा perform करने वाली है मेरे साथ से outdoor में भी आपको कोई भी दिक्क्त आने वाली नहीं है in and field की बात करें तो वो भी काफी प्यारी निकल कर आती है अब जरह बात कर लेते हैं साली स्मार्ट वोच के यूई के बारे में तो जैसे आप उपर से स्लैड करोगे तो notifications आपको मिल जाएगी नीचे से उपर स्लैड करने में बेर कंट्रोल पैनल आजाएगा जहां से आप Bluetooth ओन आफ कर सकते हो प्लेड को यूज कर सकते हो इवन ब्रेडनस कंट्रोल जैसे फीचेस आपको मिल जाती है जो कि कुछ इस पर कारे में आपको दिखा देता हूं बाकि आपको इसके कंट्रोल सेंटर में म्यूज कंट्रोल का भी फीचर मिल जाता है अब अगर हम बात करते हैं लेट औंड साफ जासे स्लैड करने पर तो वैदर अपडेट से डे टे जैसे फीचेस मिलते हैं साथ साथ कुछ applications भी प्रोगाइड करवाई गई है अब अगर हम बात कर लेदे इसकी settings के बारे में तो यहाँ पर आपको काफी सारी customization मिल जाती है आप Bluetooth ओन कर सकते हो DND लगा सकते हो डिस्पेलिक अगर हम बात करते हैं तो आप brightness सकते हो screen time को ज्यादा कम कर सकते हो अपने हिसाब से बाकि आपको यहाँ पर find my phone language जैसे काफी सारे features मिल जाती है साथ ही साथ आप उसमें password के option देखने के लिए मिलता है security purpose के साथ से भी काफी अच्छी मिलती है फर्दर आपको यहाँ पर screen clock जैसे features मिलती है जिने आप अपने हिसाब से on off कर सकते हो एंड इवन आप उसमें मिलता है तो आप फर्दर बात कर लेते हैं स्मार्ट वोच के अप्लिकेशन के बारे में तो इसमें आपको मिलता है डाइलर यह वाली स्मार्ट वोच आती है जिसे आप स्कैन करकर इसके अप्लिकेशन है जो हराई फाई उसे डाउनलूड कर सकते हो बात करते हैं कुछ एक्स्टर फीचर्स के बारे में तो हर्ट्रेट मॉनेटरिंग जिसे फीचर्स आपको मिलते हैं जब मैंने से नोर्मल हवा की मेजरमेंट करने को कहा तो इसने कह कि अपनी स्मार्ट बोच को धियां से पहले यांद मैंने विच्ट्राइब करने के बाद इसने हमारी है तो सेंसर वगएर्ण है जैनि मिन है अपको फिक सेंसर फीचर्स मिलते हैं एवन एक एक कैलेकुलेटर भी प्रोवाइड करवाएगी है और इतना ही नहीं आई आपको उसमें सीरी का सपोर्ट भी देखने के लिए मिलता है बस उसके लिए आपको से कनेक्ट करना होगा एप्लिकेशन की बात करते तो वाट सब आप उसमें देखने करें मिलते हैं अपने फ्री टाइम में यूज कर पाऊगे आप इसे बैड लैंप के तरह भी यूज कर सकते हो बाकी यहीं तेसली स्मार्ट पोच के फीचर्स दो कि मैंने आपको लगबग सारे ही बता दिये अब अगर हम बात करते इसकी लुक्स के बारे वाज आपको इसकी बैस्ट वाइंग लिंग के बारे में तो लाल का रार का सबस्क्राइब बटन है उसे ग्रे कर दो बाई बाकि आप मुझे अपको यह हैमरी के अल्टर स्मार्ट वोच कैसी लेगी मिलता आप से अगली वीडियो में नई स्मार्ट वोच की लेगी साथ तब तक के लिवाए जय हिंद जय वारत